बिहार के राजू राम ने मात्र उनचास रुपये से एक करोड़ रुपए बना लिए हैं और ये जादू ऑनलाइन गेम खेलने की वजह से हुआ है। ऑनलाइन गेम खेलने का क्रेज मौजूदा समय में काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। बच्चे से लेकर जवान, यहाँ तक कि बूढ़े तक अपने मोबाइल पर खूब गेम खेलते हैं और गेम खेलने में इतना ज़्यादा मशरूफ़ हो जाते हैं कि उन्हें समय का पता ही नहीं चलता। यहाँ तक कि सुबह से लेकर शाम तक बिना कुछ खाए पिए इसी में समय बर्बाद कर देते हैं। ऑनलाइन गेम खेलने में समय के साथ साथ पैसे की भी खूब बर्बादी होती है, लेकिन इन्हीं में से कुछ लोग बड़े भाग्यशाली निकल जाते हैं और छोटी मोटी रकम से करोड़ों रुपए कमा लेते हैं। ऐसा ही एक भाग्यशाली युवक बिहार से भी निकलकर सामने आया है, जिसने मात्र उनचास रुपये ऑनलाइन गेम्स में लगाए, जिसके बाद उसने पूरे एक करोड़ रुपए जीत लिए हैं। युवक का नाम राजू राम है, जो बिहार के Nawada जिले में एक छोटे से गांव पिपरा खुर्द का रहने वाला है। राजू हमेशा से मोबाइल पर घंटों तक समय बिताता था और गेम खेलने की लत उसे ऐसी लगी थी कि सुबह से लेकर शाम तक बस मोबाइल लेकर बैठा रहता था। राजू की इस आदत की वजह से उसके परिवार वाले भी उसे खूब डांटते थे। राजू के पिता नहीं रहने की वजह से घर का पूरा खर्च राजू ही उठाता था, लेकिन काम पर ना जाकर वो घंटों जब मोबाइल पर गेम खेलने लगता था तो राजू की माँ उसे खूब डांटती थी, लेकिन इसके बावजूद राजू लगातार dream11 पर टीम बनाकर गेम खेलता रहा। फिर अचानक से एक दिन राजू की भी किस्मत चमक गई और उसने जब एक दिन dream11 पर उनचास रुपये लगाए तो उसने एक करोड़ रुपए जीत लिए हैं। इस वीडियो में हम आपको राजू राम की गरीबी से लेकर एक करोड़ जीतकर करोड़पति बनने की पूरी कहानी विस्तार से बताएंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मैं नेहा चौधरी कैमरा पर्सन विशाल के साथ और आप देख रहे हैं Janta Junction. ऑनलाइन गेम्स खेलने का क्रेज मौजूदा दौर में इस तरीके से फैल गया है कि लोग अपना सारा काम छोड़कर मोबाइल पर खूब गेम खेलते हैं और पैसे जीतने के साथ साथ काफ़ी पैसे हार भी जाते हैं। लेकिन इस हार जीत के खेल में बिहार के Nawada जिले के एक छोटे से गांव पिपरा खुर्द का रहने वाला राजू राम सट्टेबाजी के इस खेल में करोड़पति बन गया है। राजू राम से जब इस बारे में बातचीत की गई तो उसने बताया कि मैं बेहद गरीब परिवार से संबंध रखता हूं और मेरे पिताजी का भी स्वर्गवास हो गया है। इस वजह से पूरे घर का खर्च मुझे ही उठाना पड़ता है, लेकिन मुझे गेम खेलना बहुत अच्छा लगता है। इस वजह से मैं हमेशा घंटों तक मोबाइल पर गेम खेलता रहता था और इस बात से मेरी माँ और मेरे घर के बाकी लोग भी मुझे बहुत डांटते थे, लेकिन आज मेरी इसी आदत ने मुझे करोड़पति बना दिया है। राजू इसके बारे में बताते हुए आगे कहते हैं कि वो पिछले डेढ़ साल से अपने मोबाइल पर ये ऑनलाइन गेम खेल रहे हैं और वो लगातार dream11 पर पैसे भी लगाते थे। इसी बीच थोड़े पैसे कभी-कभी जीत भी जाते थे और कुछ पैसे हारना भी पड़ता था। लेकिन बीते दिन जब राजू dream11 पर टीम बनाकर गेम खेल रहे थे तो उन्होंने एक छोटी सी रकम उनचास रुपये सट्टेबाजी में लगाई। इस बारे में राजू कहते हैं कि जिस वक्त मैंने उनचास रुपये लगाए थे उस वक्त एक साथ पैंतीस लाख लोग गेम खेल रहे थे।
राजू dream11 टीम बनाने के बारे में कहते हैं कि उन्होंने सिडनी थंडर से लेकर ब्रिस्बेन हीट से खिलाड़ियों को चुनकर अपनी टीम बनाई थी, जिसके बाद जब वो गेम जीत गए तो उन्हें विजेता के रूप में एक करोड़ रुपए मिले। राजू जैसे ही एक करोड़ रुपए जीतते हैं तो उन्होंने ये सारी बातें अपने परिवार वालों को बताई, लेकिन परिवार में से एक भी सदस्य इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं था कि गेम खेलकर उन्होंने एक करोड़ रुपए जीते हैं। जिसके बाद जीत की रकम जैसे ही उनके अकाउंट में आई तो सभी टैक्स को काट कर सत्तर लाख रुपए राजू के अकाउंट में आए, जिसके बाद परिवार वालों को विश्वास हुआ कि राजू ने वाकई में एक करोड़ रुपए जीत लिए हैं। हालांकि ये पहली बार नहीं है जब बिहार से कोई व्यक्ति ऑनलाइन सट्टेबाजी में करोड़ रुपया जीता है, बल्कि इससे पहले भी बिहार के आरा के रहने वाले सौरभ कुमार ने भी टीम बनाकर एक करोड़ रुपया जीता था। बाकी जब राजू राम एक करोड़ रुपए ऑनलाइन गेम खेलकर जीते हैं तो अब इनकी चर्चा पूरे बिहार में हो रही है और सोशल मीडिया भी इन्हीं की चर्चाओं में जुटा हुआ है। आप इस बारे में क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की तमाम खबरों के लिए Janta Junction देखते रहिए। धन्यवाद।